नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़ Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं शहर प्रदेश देश की प्रमुख खबरें। BJP नेता के बेटे ने सोई हुई बुजुर्ग को रौंदा। आधी रात को कार दीवार तोड़ते हुए घर में जा घुसी। कुचलने से बुजुर्ग महिला की मौके पर मौत। चश्मदीद बोले, नशे में धुत थे लड़के। खंडवा के हरसूद में स्टेट हाईवे पर भाजपा नेता रेखा विश्वकर्मा के बेटे की कार ने घर में सोई बुजुर्ग महिला की जान ले ली। तेज रफ्तार कार घर की दीवार तोड़कर घुस गई, जहां महिला सोई हुई थी, उसकी वहीं मौत हो गई। कार में पांच लड़के थे जो घायल हुए हैं। लोगों का कहना है कि ये नशे में धुत थे। कार रेखा के बड़े बेटे राहुल विश्वकर्मा के नाम पर है। हादसे के समय छोटा बेटा हिमांशु कार में था। आशंका है कि गाड़ी वही चला रहा था। घटना गुरुवार सुबह करीब 3 बजे की है, लेकिन 10 घंटे बाद भी पुलिस ने केस तो दर्ज कर लिया है, लेकिन यह नहीं बता पा रही है कि कार चलाने वाला आरोपी कौन है। रेखा हरसूद के वार्ड क्रमांक 3 में भाजपा से पूर्व पार्षद रही हैं। हादसा इतना भयावह था कि महिला की चीखने की आवाज़ से गहरी नींद में सो रहे आसपास के लोग भी जाग उठे। वहीं घायल हुए युवकों को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है और उनसे पूछताछ चल रही है। आप देख रहे थे शहर प्रदेश देश की प्रमुख खबरें और प्रमुख खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।